रामपूर को लागपूर का लगाओं के पूर्व प्रधान हारुन पर फारिंग के केस में पुलिस ने दो आरोपियों को गिरफतार कर लिया है मंगलवार को हारुन के भतीचे वसीम की हमला हो गया थी प्रधान हारुन घायर हो गया था हमला करने के बाद हमलावर मौके से फरार हो गए थे मामले में पुलिस ने पांच नामजद और दो आने लोगों के किलाब मुकदमा दर्ज करा था इतना ही नहीं प्रशासन की मौदूदगी में आरोपियों के घर बुल्डोजर भी चलाए गया वही पुलिस ने कारवाही करते हुए दो लोगों को गिरफतार कर चूचना पर दिली पहुँची और हट्या की आरोपी मौके से हालाकी फरार होने में काम्याब रहे इसके बाद पुलिस बीच मुद्भेड भी हुई प्रुपयों को इस मुट्भेड के दिली तॉक है के था जान्दा कर दिन में तो है कुछ बद्वासु द्वारा हमला किया गया था है प्रद्वासु धुषी मुद्वारा उन्हें बचाने का प्रियास किया थैंनी वसींगी कि इस संदर में काम्योंوب परात्वारे मुक्त जड़ा जड़ा है